क्रोम बुक तेजार रुपे क्या स्पास अता है स्क्रीन शोट यहां है अब इसे बाई किया जाए यह लैप्टोप काफी महांगा खर्चा होगा इस वीडियो के लिए जैन दोस्तों क्या हाल है मेरा नाम है राकेश तो एक चार्जर हमारे पास और अभी नंबर है यह हमारे पास क्रोम बुक इसमें भी मिलता एक चार्जर और यह क्रोम बुक फर्स्ट इंप्रेशन बल्की और थोड़ा बड़े साइज करें थोड़ा कॉम्पेक्ट साइज में अब क्या करता है इसको चेक करके बागी वीडियो बाद में एक दो दिन जो भी टाइम लगे तो थोड की मतलब थोड़ा सा स्ट्रेट और रो टाइप वीडियो शूट करेंगे ताकि आपको पता लगे इस क्रोम बुक को बाय करने का मेरे पास एक सिंपल सा रीजन था कि कभी सार लोग आप मैं से स्टुडेंट हो कभी सार लोग पूछ रहे थे कि लैप्टोप बाय करें या फ देखने में नो डाउट यह है फ्रंट और यह बैक साइड और यह कुछ है साइड से हर तरफ से अगर आप देखोगे तो जो आपका यह क्रोम बुक है वह ज्यादा प्रीमियम लगता है और तो और अगर मैं आस एक चीछ दिखा हूँ आपको अंदर से भी ना को उफ करना रखता हूँ इसकी डिस्पले ओफ हो जाती है और जैसी उड़ाता हूँ इसकी डिस्पले ओन हो जाती है यह सिर्फ इसके साथ है और यह क्यों हो रहा है मुझे नहीं पता किसलिए हो रहा है यहां पर अला कि मैगनेट है क्योंकि नीचे दो SPEAKER के nap याप साइड तो मैगनेट भी होगा यहां पर और मैगनेट इसमें भी होता है यही वाला मैगनेट तो जाके चिपकता है ना यहां पर ध्यान से देखो गए तो पता लगए यह पूरा ग्लास है जो ज्यादा ऐसे थोड़ा मतलब मोडन टाइप लगता है वहीं पर अगर लैप्टोप में बात करोगे आ बट डेफिनेटली यह नोर्मल हर तरीके से देखने में प्रीमियम और थोड़ा महेंगे टाइप कर लगता मतलब जिस रेट में आता है तो मेरे पास यही एक तरीका बचा था कि मैं कैसे पता लगाता वही एक्चुल में क्या डिफरेंस है चलिए मुझे एक इन्वेस्ट ज्यादा करना पड़ा इस पर लेकिन जो में वीडियो टार्गेटीड होने वाली यह क्रोम बुक के लिए और डिफरेंस भी बताऊंगा और लास्ट में कॉन्क्लूजन भी एक चीज़ अभी बता सकता हूं अगर आप नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर देना इस रिक्व अभी 25 का मिल रहा है इसके अंदर SSD लगी हुई है इन डिस्प्ले फिंगर्पिंट स्कैनर अरे मतलब फिंगर्पिंट स्कैनर मुझे बस सेम प्राइज रखना था इसलिए दोनों उठा लिया दोनों में इंटल सिलेरियोन का डूल कोर प्रोसेसर है 4G RAM है और इस क्रोम बु मैं आपको तीन बेसिक रीजन जो मुझे समझ में आ रहा है पहला तो यह पहला रीजन इसके अंदर storage कम है तो एक रीजन तो यह हो गया आपका और second point यह इसके अंदर आपको मिलता है Chrome OS अभी यह Chrome OS क्या है कैसे गाम करता है वो सारा मैं आपको explain करूँगा तीसरा रीजन Chrome OS फ्री है मतलब जैसे Windows का पैसा दिना पढ़ता है प्रैन को और तीसरा यह तो Chromebook है न अगर हम laptop की बात करें तो यह laptop थोड़ा सस्ते प्राइस का है यह laptop मेंगा यह डेड़ लाग का laptop है या फिर Macbook और अगर आप कुछ भी देखते हैं तो आपको इन में CPU बेटर option मिल जाते है लेकिन Chromebook में एक CPU low end ज्यादा तर देखने को मिलता है और चोटे मोटे reason हो सकते है लेकिन यह तीन basic चीजें help करती इसको सस्ता बनाने में और इतना सस्ता बन जाता है कि इस rate में touch screen दिया जा सकता है अब आप सोच लो आप दोनों के बारे में बात करें laptop versus Chromebook laptop के बारे में example थोड़ी देर के लिए OBS और दूसरा laptop में आप क्या करते हो कोई software install करते हो .exe files basically आप समझ सकते हो और आप बात करता हूँ basically Chrome OS के बारे में तो main home screen Chrome Gmail Google Docs YouTube यहाँ पे play store यहाँ अपनी अपनी मर्जी से आप कुछ applications को रख सकते हो या फिर यह option आता है इनको हटाना अनिस्टोल करना पिन करना यहाँ पर corner में control center है यहाँ recent app है कोई smartphone को आप यहाँ पे कर सकते हो connect कर सकते हो basically लेकिन main यह है काफी हत्तक phone से मिलता जुल टाइब लगेगा आपको यहाँ पर Bluetooth network left side में आप सर्च बटन है काफी बढ़ियां काम करता हर जगा सर्च करता है keyboard में इसका बटन है direct trackpad है gesture system मिल जाता है यहाँ पर आपके जो multitasking कर सकते हो अलाग-अलाग desktop create कर सकते हो सब जादा काम आता है इसके Chrome है यहाँ पर play store जो Android में होता है न सेम वही play store है यह और जो भी इंस्टोल करो यहाँ आती है मैंने WhatsApp और प्रोपर यहाँ इंस्टोल करके चेक किया हुआ है मैं एक चीज़ आता हूँ एकदम ऐसा भी नहीं कि एकदम हो जाएगा जैसे यहाँ पर मैंने bgmi इंस्टोल किया था इसको play करो तो यह नही यह server band type message show कर देता है call of duty search management दिखाता है लेकिन हाँ यहाँ पर मैंने एसफोल्ट गेम अगरा ऑपन होने में काफी टाइम लेता है यहाँ पर देख लो जैसे google classroom zoom meet और यहाँ पर इस laptop के अंदर इस रेट में वीजिये कैमरा मिला हुआ है और यहाँ पर अगर अच्छी light condition हुई जैसे इस रूम में तो इस तरह से आपको वीडियो रोडियो क्वाल्टी मिलती है जो कि इस रेट में काफी सही है काफी सारे ल Chromebook में अगर आप कोई भी document open करते हो तो वो Chrome में open होता है जैसे यह PDF है इसको मैं ने open किया simply यह आपका Chrome में ही जाके open होता है इसी के अंदर आप edit भी कर सकते हो सारे गाम कर सकते हो इवन आपका जो यह Google Drive है I mean Google Docs यहां पर सारा कुछ आप store कर सकते हो अपने जितने भी document edit कर सकते हो यहां से आपका online server पर store भी हो जाएगा Microsoft Word download कर सकते हो आप और ज्यादा क्यों confusion हो ना पूरा Microsoft Office जैसे phone में होता है आप tablet phone android में use करते हो अब आते हैं इसके keyboard की बात करते हैं थोड़ा सा यहां आपको caps lock का button और यहां आपको caps lock का button नहीं मिलेगा यह Windows laptop है तो यह बटन यह नहीं है तो यहां नहीं मिलेगा caps lock कैसे ओन करें typing करते हुए तो shift दबा के आपको letter दबा सकते हो caps lock के लिए थोड़ा आपको मेनद करना पड़ेगा यहां पे आप लिख सकते हो Chromebook shortcuts तो आपको बहुत सारे यहां पे shortcuts मिल जाएंगे आप वीडियो भी देख सकते हो YouTube पे सारे shortcut मिलके आप सारे काम कर पाओगे caps lock on करने का जैसे है caps lock के लिए mention है press search button plus alt capital letter में लिखना start कर देगा यह चंचन टाइप हवा जाती है लेकिन इसी rate में windows वाला ज्यादा solid feel होता है आओ एक quick सा speed test हो जाए power button प्रेस करते है one two three थोड़ा fast forward कर दूँगा मैं password enter करने के बाद यह खुल गया आप जो भी काम कर रहे यहां पर मैंने यह रुग गया इस rate में अक्सर इस laptop में ऐसा होता है जबकि अभी new laptop ऐसा कुछ है नहीं कि इसके अंदर हमने कुछ डाला हुआ है यह मैंने enter किया उसके बाद यह loading definitely जादा देर तक होने वाला एक तो इसके अंदर SSD नहीं अगर इसके अंदर SSD होता ना तो य हलका सा टाइम दोनों को चाहिए होता है अपनी performance पर जाने के लिए यह जल्दी रेडी हो जाता है हलका फुलका सा तो OS है कहां Windows OS कहां यह Google Chrome अपन करे 123 फास्ट है दोनों में similar टाइप लगेगा हलका सा उपन नीचे से फरक नहीं पड़ेगा अब इस rate में Windows laptop अक्सर slow performance छोड़े चोड़े काम जल्दी कर सकता है जल्दी बंद हो जाएगा जल्दी ओन हो जाएगा जैसा मैंने का यह lighter OS होता है तो उसका एक advantage मिलता है एक चीले की नहीं बताना चाहूंगा Chromebook का trackpad भाई उतना मतलब मतलब थोड़े दिन बाद आपको आधर हो जाती है जिसमें Windows laptop उसको काफी मतलब उतना experience नहीं देगा Chromebook का trackpad क्योंकि मैंने उसस्ते वाला भी नहीं लिया तो वही experience शेर कर रहा हो आपके सामने नहीं तो 17-18,000 में भी तो मिलते हैं definitely इससे fast तो नहीं चलेगा Chromebook तो UI बताया मैंने आपको performance बताया आपको ports almost similar है अब Windows laptop में HDMI port मिल जाता है इसके अंदर नहीं है, ports वगरा तो आप internet में खुद भी देख सकते हो, एक चीज़ के मामले में यहां पर इन दोनों में कफी बड़ा difference है, Chromebook का display इतना अच्छा नहीं है, I know इस rate में आपको कितनी अच्छी display मिलेगी दोनों में ही, लेकिन जैसे वह है तो दोनों similar rate के ना, Windows वाले में 23,000 में मुझे मिला है, यह इसकी display ज्यादा attractive colors देती है आपके सामने, यह थोड़ा pink pink और थोड़ा सस्ते quality का display feel होता है, अभी भी इस rate में मुझे लगता है और बहतर display deserve करता है, और display पर जो touch screen दे रखा है, इसमें क्या हाल है, touch बढ़ियां काम करता है, लेकिन वो बिल्कुल ही इसमें काम नहीं कर रहा है, बिल्कुल मतलब आप देख सकते हो, अब मैं काम करता हूँ, इसको restart करता हूँ, तो on होने के बाद इसका touch काम करने लग गया, तो छोटे मोटे bug आम बात है, छोटे मोटे lag वो सब मिलने ही मिलना है, और एक वीडियो में सब कु नॉर्मल यूजर तो यह नहीं करेगा, नॉर्मल यूजर जो जो करेगा हो, मैंने सब बताया, तो और अगर मैं बताऊं, देखो भाई, जो laptop है वो अपनी जगह बहुत advance होता है, लेकिन मुद्धा है rate का, अगर आपको एक laptop अच्छा चाहिए, 30+, और सही सही मामले में में 35, 32 से थोड़ा सा उपर सुरू करोगे, तब आपको एक बहतर experience मिलना सुरू होता है, लेकिन जैसे मैंने का requirement के उपर है वाई, ऐसे थोड़ी हर कोई कितने पैसे invest कर देगा, एक student है, या parents अपने घर में बिसी बच्चे को दिलाना चाहते है, जो online class करता है, Google Meet, आजकल तो स कुछ चली रहा है, उसके लिए definitely Chromebook काफी सही option है, और दिखने में भी थोड़ा modern type लगता है, कौन से student के लिए, मैं कहूंगा, up to 10th class, 12th class भी कह सकते हो, लेकिन जैसे कुछ proper software आते है न, अब किसी को heavy editing करनी, जैसे मेरा काम है YouTube पे, किसी को तगड़े level के program करने, designing करनी है, त तो ये नहीं करेगा, basically, दोनों का बस तरीका अलग है, काम दोनों करेंगे, easy to go, battery life, इसकी काफी ज्यादा आगे निकल जाती है, एक Windows laptop से, क्योंकि light OS है न, अगर आप laptop लेने जा रहे हैं, तो आपको Chromebook नहीं लेना, लेकिन अगर आप Chromebook लेने जा रहे है, student है, तो आपको, किनको लेना चाहिए, उनको समझ में आगया होगा, basically, for students, एक और बात मन में आ रहे हो, क्यों नहीं ले लेगा, बहुत अच्छा question है, एक tablet ज्यादा बैटर है, लेकिन सवाल ये कि 20 से 25 अजार रुपे में, कोई Android टेबलेट बढ़िया, performance देने वाला नहीं आता, तो हर क्या सवाल हो, सब comment में करना, और पसंदा है तो like, share, subscribe जरू करना, मैं मिलता हम आपसे अगली वीडियो में,